बड़े बड़े बिजनेसमैन व mahapurushon ki jivani Hindi में। दोस्तों, आपके लिए आज हम मुकेश अंबानी जी की जीवनी संक्षिप्त में लेकर आए हैं। आशा करते हैं कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। मुकेश अंबानी भारत के सबसे अमीर व्यक्ति, उनका जीवन परिचय। मुकेश अंबानी एक भारतीय उद्योगपति और रिलायंस इंडस्ट्रीज के अध्यक्ष तथा प्रबंध निदेशक हैं। अकूत निजी संपत्ति के मालिक मुकेश भारत के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में शामिल हैं। इसके साथ साथ वे दुनिया के सबसे धनी व्यक्तियों में भी शामिल हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज भारत में निजी क्षेत्र की सबसे बड़ी तथा फॉर्च्यून 500 कंपनी है। वे दुनिया की सबसे महँगी जायदाद मुंबई स्थित एंटिलिया में रहते हैं। मुकेश रिलायंस के संस्थापक स्वर्गीय धीरूभाई अंबानी के पुत्र और रिलायंस अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप के अध्यक्ष अनिल अंबानी के बड़े भाई हैं। मुकेश के रिलायंस इंडस्ट्रीज का कारोबार रिफाइनिंग, पेट्रोकेमिकल, तेल, गैस और रिटेल जैसे क्षेत्रों में फैला हुआ है। उद्योग धंधे के साथ साथ वे इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल के अंतर्गत आने वाली cricket team Mumbai Indians 2020 team के भी मालिक हैं। सन 2012 में फोर्ब्स ने उन्हें दुनिया के सबसे अमीर स्पोर्ट्स ओनर्स की सूची में स्थान दिया। अपनी कंपनी के अलावा मुकेश अंबानी अलग-अलग समय पर विभिन्न समितियों के सदस्य, अध्यक्ष तथा प्रतिष्ठित कंपनियों के बोर्ड पर भी रहे हैं। मुकेश अंबानी का बिजनेस करियर। 1980 में इंदिरा गांधी की भारतीय सरकार ने पॉलिएस्टर फिलामेंट यार्न को खोला ताकि प्राइवेट क्षेत्र विकसित हो सके। तभी धीरूभाई अंबानी ने लाइसेंस के लिए आवेदन किया ताकि वे एक पीएफवाई प्लांट खोल सके। उस समय उस क्षेत्र में टाटा, बिरला और 43 दूसरी कंपनियों से कड़ी टक्कर के बावजूद वह लाइसेंस धीरूभाई को दिया गया। अपने इस पीएफवाई प्लांट को आगे बढ़ाने के लिए धीरूभाई को किसी की मदद की जरूरत थी, इसलिए उन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे बेटे मुकेश अंबानी को अपनी मदद के लिए बुलाया। बाद में मुकेश ने रिलायंस पॉलिस्टर में मदद करना बंद कर दिया और 1981 में फिर रिलायंस पेट्रोलियम रसायन को शुरू किया गया और मुकेश अंबानी ने रिलायंस इंफोकॉम लिमिटेड, अभी रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड की स्थापना की, जिसका मुख्य उद्देश्य भारत के जानकारी और कम्युनिकेशन तंत्रज्ञान क्षेत्र में ध्यान देना था। अंबानी आगे बढ़ते गए और उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा पेट्रोलियम रिफाइनरी जामनगर, भारत में बनाया, जिसकी छह लाख साठ हजार तैंतीस मिलियन टन प्रति वर्ष बैरल प्रतिदिन भरने की क्षमता है, जो 2010 में भारत की सर्वाधिक प्रचलित पेट्रोलियम क्षेत्र और पावर जनरेशन के मामले में उच्च दर्जे की इंडस्ट्री थी। 18 जून 2014 को मुकेश अंबानी रिलायंस की 40वें एनुअल जनरल मीटिंग को संबोधित करते हुए कहा कि वो आने वाले तीन सालों में 1.8 ट्रिलियन रुपये अलग-अलग व्यवसाय में इन्वेस्ट किया। साथ ही भारत में 2015 में 4G services भी लागू की। मुकेश और नीता अंबानी की प्रेम कहानी।
नीता अंबानी एक गुजराती परिवार से ताल्लुक रखती हैं। नीता के परिवार में संगीत और शास्त्रीय नृत्य को काफ़ी पसंद किया जाता रहा है और उनके परिवार में संगीत और नृत्य काफ़ी मायने रखते हैं। नीता की माता एक प्रख्यात गुजराती लोकनर्तकी थी। नीता जब केवल आठ साल की थी, तभी से उनकी माँ ने उन्हें नृत्य सिखाना शुरू कर दिया। नीता ने बचपन से ही नृत्य में अपनी गहरी रुचि दिखाना शुरू कर दिया था और देखते ही देखते ही वह भरतनाट्यम की एक कुशल नृत्यांगना बन गई। गुजरात में अलग अलग समारोहों में भरतनाट्यम प्रस्तुत किया करती थी। एक ऐसे ही कार्यक्रम में धीरू भाई ने नीता को भरतनाट्यम करते हुए देखा। नीता के इस मंत्रमुग्ध कर देने वाले नृत्य से धीरू भाई काफी प्रभावित हुए। धीरू भाई ने देखा कि नीता न केवल शानदार नृत्य कर रही हैं, बल्कि उनके सौंदर्य में भारतीय परंपरा की झलक है। धीरू भाई ने नीता के इस नृत्य को बिरला मातोश्री में देखा था। नीता ने जब अपना नृत्य समाप्त कर लिया तो धीरू भाई ने कार्यक्रम के आयोजक से नीता के बारे में जानकारी ली। यही नहीं, धीरू भाई ने नीता का टेलीफोन नंबर लिया और उनसे जुड़े अन्य ब्यौरे अपने साथ ले गए। दोस्तों, हिंदुस्तान के बड़े बड़े महापुरुषों व बिजनेसमैन की जीवनी के साथ साथ विदेशी महापुरुषों के जीवन की संक्षिप्त जीवनी जानने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे। कमेंट करके अपनी राय का इजहार जरूर करें। वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की जीवनी लगातार देखने और सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।